Khandvi गुजरात की फेमस फूड डिशेज़ में से एक है। इसका स्वाद लोगों को काफ़ी पसंद आता है। गुजराती खाने में पंजाब और उत्तर भारत के खाने के मुकाबले कम मिर्च मसालों का प्रयोग किया जाता है। यही वजह है कि गुजराती फूड डिशेज़ बड़ों के साथ ही बच्चों के बीच भी काफ़ी पसंद की जाती है। आप सभी ने ढोकड़ा और फाफड़ा का स्वाद तो लिया ही होगा। आज हम आपको गुजराती फेमस फूड डिश Khandvi की आसान रेसिपी बताने जा रहे हैं। इस रेसिपी के ज़रिए आप बेहद कम वक्त में ही स्वादिष्ट Khandvi तैयार कर सकते हैं। Khandvi एक ऐसी फूड डिश है जिसे शाम के चाय के साथ स्नैक्स के तौर पर या फिर ब्रेकफास्ट के तौर पर बनाकर भी परोसा जा सकता है। और आज हम इसको बनाने वाले हैं एक नए ट्विस्ट के साथ, तो बने रहिएगा हमारे साथ अंत तक। तो हेलो दोस्तों, Desi Indian recipes चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहां मिलती है आपको नई नई रेसिपीज़। उम्मीद करता हूं आपको आज की रेसिपी बहुत पसंद आएगी, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। और वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। तो
तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, इसके लिए हम लेंगे ओवरनाइट सोक किए हुए चने। इनको हम डाल देंगे ग्राइंडर जार में और ज़रूरत के अनुसार पानी डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे। याद रखें, एकदम फाइन पेस्ट बनना चाहिए। तो पेस्ट हो गया हमारा रेडी, एकदम फाइन और वह स्मूथ। दोस्तों, आपने आलू टिक्की, छोला चावल, छोले टिक्की तो बहुत ट्राई किया होगा, लेकिन ये रेसिपी आप पहली बार देखेंगे। तो दोस्तों, इस बैटर में हम डालेंगे दो चम्मच सूजी और इसको भिगोने के लिए हम डालेंगे बटर मिल्क। आप चाहे तो दही भी डाल सकते हैं। इसे करेंगे हम अच्छे से मिक्स। इसमें डालेंगे हम बारीक कटी हुई गाजर व थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप छोटे बच्चों को खिला रहे हैं तो हरी मिर्च अवॉइड कर सकते हैं और इसी बहाने बच्चे गाजर भी खा लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम हॉट ऑयल, जिसमें हमने राई को क्रैक कर लिया था। इसे हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स तथा दो से चार मिनट तक के लिए।
रख देंगे। अब इसमें डालेंगे हम वन फोर्थ चम्मच बेकिंग पाउडर व थोड़ा सा बटर मिल्क। इसमें इससे सोडे का कड़वापन नहीं आएगा व इनो की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी तथा Khandvi सॉफ्ट भी बनेगी। इसे कर लेंगे हम अच्छे से मिक्स। हम चलेंगे कढ़ाई की तरफ। यहाँ हमने छोटी सी कढ़ाई ली है। इसमें हमने हॉट ऑयल में राई व मीठा नीम पत्ता डालकर क्रैक कर लिया है। अब इसमें डालेंगे हम हमारे बैटर को। आँच हमने मीडियम रखनी है, जितना कम हो सके, क्योंकि चना हैवी होता है। यह सूजी से थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेगा पकने के लिए। इसको हम कर देंगे इक्वली स्प्रेड और ढक देंगे कुक होने के लिए। तो दोस्तों ये एक तरह एक तरफ से कुक हो चुका है। अब इसे पलट लेंगे और ढक के फिर से पकने देंगे। तो दोस्तों ये हो गया है हमारा कुक, यानी कि अच्छे से पक चुका है। इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे, फिर हम इसे सर्व कर सकते हैं। आप चाहे तो इसे धनिया पुदीना चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो कैसी लगी हमारी रेसिपी? उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। तो यदि आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा, और हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, सायोनारा। फिर मिलते हैं दोस्तों।
अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं।